Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jr college में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो सबसे पहली बात तो वेलकम बैक अनदर वीडियो में आपका स्वागत है। और आपको मैं बताना चाहूंगा कि यार अगर आप लोग ने टेंथ पास करके साइंस स्ट्रीम ले लिया है तो दोस्तों विराट बैच आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। जैसा कि आप जानते हैं हमारे 11th स्टैंडर्ड के लिए साइंस स्ट्रीम के बच्चों के लिए एक न्यू बैच हमने लॉन्च किया है jr college यूट्यूब चैनल के ऊपर, जो कि jrtutorials का ही पार्ट है। तो विराट बैच में आप सभी का स्वागत है। और आज का जो लेक्चर वीडियो होगा वो होगा आप सभी के प्यारे से सब्जेक्ट के बारे में, जो कि है दोस्तों 11th स्टैंडर्ड का बायोलॉजी सब्जेक्ट। जी हां दोस्तों, आज शुरुआत करेंगे ऑफिशियल तौर पे लेक्चर की बायोलॉजी की। तो बायोलॉजी का जो पहला चैप्टर है दोस्तों, जिसका नाम है दोस्तों living world. तो ये जो पहला चैप्टर living world, इसके बाद हमें पढ़ना है सिस्टमैटिक पढ़ना है, इसके बाद हम लोग को किंगडम प्लांटे, एनिमल्स, ऐसे कई सारे चैप्टर्स है। तो बहुत मजेदार होता है बायोलॉजी। अगर आपने बायोलॉजी सिलेक्ट किया है, आपने सब्जेक्ट चूज किया है ऑप्शन में, तो कुछ सोच समझ के किया होगा कि आपका गोल क्लियर होगा कि आपको बायो की फील्ड में कुछ करना है, maybe BSc, maybe in medical field जाना है, या फिर मे बी आपको कुछ अलग तरीके से रिसर्च एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करना है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं, यहां पे बायोलॉजी इतना बेहतरीन तरीके से पढ़ाया जाएगा क्योंकि आप जानते हैं बायोलॉजी मैं खुद पढ़ाने वाला हूं और साथ में हमारे जो अभिषेक सर है जो बायो के ही एक्सपर्ट है वो भी कुछ चैप्टर्स आपको पढ़ाएंगे। यानी बहुत मजा आएगा आपको, दोनों सर का नॉलेज बहुत बेहतरीन तरीके से मिलेगा और इतना ज्यादा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। और डेफिनेटली आप कॉन्सेप्ट क्लियर करके अगर थोड़ा भी अपने एंड से मेहनत करोगे, थोड़ा सा लर्निंग पे फोकस करोगे, तो ट्रस्ट मी आपने जो मार्क्स सोचा है ना कि इतने मार्क्स मुझे लाने, इतने परसेंटेज, इतने ग्रेड मुझे स्कोर करने, डेफिनेटली वो आप स्कोर कर पाओगे। ठीक है, तो चलो आप ज्यादा बातें नहीं करेंगे, सीधा आएंगे मुद्दे के ऊपर। तो आज पहला लेक्चर है, बहुत छोटा सा चैप्टर है क्योंकि आप टेंथ स्टैंडर्ड से पहली बार बायो पढ़ रहे हो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आके, तो पहले कोई भी चैप्टर जो होता है वो एक इंट्रोडक्टरी चैप्टर होता है। तो पहला चैप्टर living world, इसमें आपको पढ़ाया जाएगा कि living world है क्या। तो आज का जो टॉपिक है वो है दोस्तों basic principles of life. Life जो होता है, जिंदगी जिसको हम लोग बोलते हैं लाइफ, हर एक लिविंग थिंग, उसमें क्या बेसिक प्रिंसिपल्स होता है ये थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। तो आज पहला लेक्चर है, वैसे दो या तीन लेक्चर्स के अंदर ये चैप्टर को हम लोग कंप्लीट कर देंगे। और हमारा जो पढ़ाने का तरीका है आप जानते भी होंगे, अगर आप jrtutorials से पढ़ते आ रहे हो बचपन से तो आपको पता होगा कि हम छोटे छोटे वीडियोस बनाते हैं बीस मिनट आधे घंटे के अंदर, ताकि हर बच्चा पढ़ाई करे, पढ़ते टाइम उसको बोर महसूस ना हो और कम समय में वो कॉन्सेप्ट क्लियर करके अपनी जो रिमेनिंग पढ़ाई है वो करके आगे बढ़ सके। तो इस प्रकार से हमारा मेहनत है। कुछ भी आपको प्रॉब्लम है मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर लेना। और ये जो भी हम पढ़ाएंगे दोस्तों, ये क्लास नोट्स जो होगा, यानी कि जो भी हम डिजिटल बोर्ड पे लिखेंगे, जो राइटअप का पार्ट होगा, उसको हम लोग पीडीएफ में कन्वर्ट करके आप लोग को हमारा jrtutorials ऐप जो है उस पर free of cost class notes मिल जाएगा, अपलोड हो जाएगा जैसे एक एक चैप्टर कंप्लीट होगा। तो फिलहाल में आप क्या कर सकते हो, सबसे पहले तो यार ये jrtutorial का एप्लीकेशन प्ले स्टोर से जाओ, jrtutorials ऐप टाइप करो और डाउनलोड करके रख लो, इंस्टॉल करके रख लो। उसमें कई सारी चीज ऑलरेडी अवेलेबल है।
जो चीज नहीं है जो कि है क्लास नोट्स, वो भी चैप्टर चैप्टर जैसे कंप्लीट होगा वैसे आपको मिलने लगेंगे। ठीक है, शुरुआत करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि that is basic principles of life होता क्या है। ध्यान देना, ये टॉपिक जो है बहुत मजेदार है दोस्तों, अगर आप थोड़ा सा भी फोकस करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा ये टॉपिक पढ़ के, ये आपको मैं दावे के साथ कह सकता हूं। ठीक है, अब थोड़ा सा फोकस करना, क्या बोल रहा है कि जो लाइफ होती है, जो जिंदगी होती है दोस्तों, हम अगर हमारे पृथ्वी की बात करें, हमारा पृथ्वी लाखों करोड़ों साल पहले की अगर बात करें तो इसमें कोई भी लाइफ नहीं थी, कोई भी जिंदगी नहीं थी। हमारा जो पृथ्वी था एक आग का गोला था, उस पर ज्वालामुखी फटते रहते थे, मतलब there there was no life, there was no water. लेकिन धीरे धीरे जब अर्थ कूल हुआ, वाटर का फॉर्मेशन होने लगा, जब पानी का निर्माण हुआ, बड़े बड़े समुंदर ओशियंस बने, फिर धीरे धीरे जो लाइफ था एक छोटे से, मतलब एक बोलते हैं ना एक वन सेल वाले ऑर्गेनिज्म से धीरे धीरे यूनिसेल्यूलर, ठीक है ना, फिर मल्टी सेल्यूलर, और ऐसे करते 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 बहुत सारे प्लांट्स बन गए, ऐसे करते करते बहुत सारे एनिमल्स का निर्माण हुआ। ठीक है ना। तो ये स्टोरी आप जानते हैं, आपने टेंथ में ओरिजिन ऑफ स्पेसीज में आपने ये चीज पढ़ाया, मैंने खुद ने पढ़ाया, अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा science part two chapter number three, तो आपको पता होगा ये चीज। लेकिन अगर मैं आगे की बात करूं कि हमारी जो अर्थ है, हमारी जो पृथ्वी है ना, इसमें बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर्स दोनों मिलकर रहते हैं। अब ये भी मुद्दे की बात है, वैसे तो आपको पता होगा, लेकिन बायोटिक और अबायोटिक में बेसिक डिफरेंस क्या होता है। बायोटिक फैक्टर्स जो होता है दोस्तों, वो क्या होता है, जो जिंदा चीज है, यानी कि जिसके अंदर लाइफ प्रेजेंट है। जैसे कि आप जानते हो कि ह्यूमन बींग्स हो गए, प्लांट्स हो गए, और जितने भी एनिमल्स, जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, बर्ड हो गए, फिशेस हो गए, हर जगह जिसमें भी जिंदगी प्रेजेंट है वो होता है हमारा बायोटिक फैक्टर्स। ठीक है, लेकिन दूसरा जो चीज यहां पे कहा गया है अबायोटिक फैक्टर, क्या लिखा है, अबायोटिक फैक्टर। तो अबायोटिक फैक्टर की अगर मैं बात करूं तो ये ऐसे फैक्टर है जो क्या करते हैं, इनडायरेक्टली लाइफ को सपोर्ट करते हैं। क्या करते हैं, दे सपोर्ट द लाइफ. क्योंकि अगर मैं बात करूं इसका एग्जाम्पल की तो वो हो सकता है हवा, या फिर पानी, या फिर मैं बात करूं हमारा जमीन, सॉइल। ठीक है ना। तो ये सभी चीज क्या है, अबायोटिक फैक्टर्स। क्यों, कैसे, देखो यहां पे ध्यान से। जैसे कि आप जानते हो कि हमारे पृथ्वी के ऊपर क्या हुआ, लिविंग ऑर्गेनिज्म का निर्माण हुआ। लेकिन कभी आपने डिटेल में जानने की कोशिश की है? टेंथ में आपको जितना सिलेबस था मैंने आपको पढ़ाया, उससे ज्यादा ही पढ़ाया मैं, क्योंकि हर बार मैं कोशिश करता हूं कि जितना चीजें दी हुई है बुक में उससे ज्यादा ही पढ़ाऊं ताकि आपको कुछ नॉलेज भी मिले। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज मुझे एक बताओ, जब हमारा ऑर्गेनिज्म का निर्माण हुआ, जब पहला ऑर्गेनिज्म आया होगा, फिर धीरे धीरे करके एल्गी बना, ठीक है ना, यूनिसेल्यूलर से मल्टी सेल्यूलर बने, तो मुझे क्या क्या लगता है आप लोग को, मतलब क्या सोच है आपकी कि कैसे ये ऑर्गेनिज्म आया, कैसे? Because of the abiotic factors. क्योंकि सबसे पहले तो अबायोटिक फैक्टर्स आए ना। सबसे पहले हमारे पृथ्वी में, वातावरण में सबसे पहले क्या आया, पानी का निर्माण हुआ, हवा का निर्माण हुआ, यानी एयर आया, एयर में बहुत सारे अलग अलग गैसेस आए, ऑक्सीजन आया, कार्बन डाइऑक्साइड आया, ऐसे कई सारे गैसेस का निर्माण होने लगा धीरे धीरे। तब जाके हमारे पृथ्वी का जो एटमॉस्फेयर था, जो चाल चलन जिसको हम लोग बोल सकते हैं, वो डिफरेंट हो गया, एंड उसके सुटेबल एनवायरनमेंट के हिसाब से ही वो ग्रो करने लगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे हम लोग बोलते हैं ना कि जो एल्गी होता है, जिसको हिंदी में हम लोग काई बोलते हैं, पता है ना काई बोलते हैं। तो काई मतलब क्या होता है पता है? जैसे कि आप कहीं पे जाओगे तो बारिश के सीजन में क्या होता है, ग्रीन ग्रीन कलर का वो पूरे फर्श के ऊपर लग जाता है, उसके ऊपर पैर रखो तो स्लिप खा के गिर जाते हैं हम लोग। खाए हो कि नहीं? मैं तो बहुत बचपन में गिरता हूँ। हमारे टेरेस पे, यानी कि जब हम एक बिल्डिंग में रहते थे तो वो टेरेस पे ना अक्सर काई लग जाती थी बारिश के टाइम। तो हम क्या करते थे ना, पूरा बॉडी नेकेड, बचपन की बात बोल रहा हूं मैं, बॉडी नेकेड, ठीक है ना, अंडरवेयर वगैरह पहन के बॉडी नेकेड, और उसके ऊपर ना स्लाइडिंग करते थे ऐसे ऊपर, मतलब साइड बाय साइड स्लाइड, मजा आता था, घसरकुंडी खाते थे इन शॉर्ट अगर मैं बोलूं तो। तो वो क्या है, वो एल्गी है। लेकिन एल्गी का सुटेबल इन्वायरमेंट क्या है? एल्गी का सुटेबल इन्वायरमेंट है कि when there will be a water, sufficient amount of water, तभी वो ग्रो करेगा। आपने कभी देखा है कि ठंडी के सीजन में ग्रो कर रहा है एल्गी? कभी देखा है कि गर्मी के सीजन में एल्गी ग्रो कर रहा है? नहीं दिखेगा, क्योंकि अगर वहां पे पानी अवेलेबल नहीं रहेगा अबंडेंट अमाउंट में, सफिशिएंट अमाउंट में, तो एल्गी ग्रो नहीं करेगा। इसका मतलब एक चीज क्या क्लियर हुआ कि कभी भी अगर आपको एल्गी को देखना है या फिर कभी भी कोई भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स को देखना है तो उसका एक सुटेबल इन्वायरमेंट उसको चाहिए। तो पृथ्वी पे जब पानी का निर्माण हुआ, हवा का निर्माण हुआ और बाकी चीजें का निर्माण होने लगा, ऑक्सीजन का निर्माण हुआ, तो धीरे धीरे करके उसके सुटेबल इन्वायरमेंट ऑर्गेनिजम्स के लिए क्रिएट होने लगे और धीरे धीरे ऑर्गेनिजम्स का निर्माण हुआ। फिर पानी में रहने वाले जीव बने, पानी से वो धीरे धीरे वो निकल के जमीन पे आया, फिर जमीन के हिसाब से उसने ऑक्सीजन लेना सीखा और धीरे धीरे करके उसके अंदर बॉडी के अंदर चेंजेस होने लगे और लगभग करोड़ों साल लग गए उसके अंदर चेंज होने लगे, म्यूटेशन होने लगा, जीन्स में डीएनए में चेंजेस होने लगे और धीरे धीरे करके आज क्या है, इंसान बने। इतने काबिल है कि आप सोच नहीं सकते कि यार हम कहां कहां नहीं जा सकते, स्पेस के बाहर कदम रख लिया। तो ये जो चीजें हुई है ये बिकॉज ऑफ क्या हुआ है, ये बिकॉज ऑफ हुआ है evolution, evolution plus genetic changes and ऐसे कई सारे हम लोग चीजें बोल सकते हैं। तो ये किसके ऊपर डिपेंडेंट था? अबायोटिक फैक्टर्स के ऊपर डिपेंडेंट था। तो अगर अबायोटिक फैक्टर नहीं होंगे, हवा नहीं होगा, पानी नहीं होगा, जमीन नहीं होगा, तो इंसान यानी कि कोई भी पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं रह सकता। इमेजिन करके देख लो, ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो ह्यूमन बींग्स और एनिमल नहीं रह पाएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं रहेगा तो आपके प्लांट्स नहीं रह पाएंगे, प्लांट्स नहीं रहेगा तो इनडायरेक्टली ह्यूमन बींग्स और एनिमल नहीं रह पाएंगे, ठीक है ना। तो ये सभी चीज आपस में एक दूसरे के मतलब डिपेंडेंट है, नॉट इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट है, तभी तो ये दुनिया चल रही है और ऐसे ही आगे बढ़ती रहेगी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, एक बार लिविंग थिंग्स जो भी है प्रोड्यूस हो जाता है तो सिंपल सी बात है, उसको क्या करना होता है, जिंदगी जीने के लिए संघर्ष करते रहना होता है। मुझे एक बात बताओ, एक जानवर जो होता है, एक छोटा सा जानवर ले लो कोई भी, एक इवन चूहा ले लो, चलो रैट, चूहा पता है आपको, चूहा आपके घर में होगा, ठीक है, टॉम एंड जेरी वाला जेरी, ठीक है। अब वो जो चूहा है जब वो पैदा हुआ उसके बाद से वो धीरे धीरे जब ग्रो करने लगता है तभी उसको समझ में आने लगता है कि मुझे जिंदा रहना है, और वो जिंदा रहने के लिए दूसरे छोटे मोटे जानवर का, मतलब जो भी उससे छोटे होते हैं उसका वो शिकार करता है, या फिर कोई भी उसको खाने पीने की चीजें आपके किचन में मिलती है वो आके टूट पड़ता है उसके ऊपर। क्यों? क्योंकि उसको पता है उसको जिंदा रहना है। ह्यूमन बींग के ऊपर भी यही लागू होता है। ह्यूमन बींग को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस इसलिए दिया है क्योंकि ह्यूमन बींग्स के पास ब्रेन ज्यादा है, दिमाग को ज्यादा इस्तेमाल कर सकता है। तो बचपन से लेके हम एक पर्टिकुलर एज तक, लगभग चौदह साल, पंद्रह, बीस साल तक हमारे पेरेंट्स हमको पालते हैं। बाकी जानवर भी पालते हैं लेकिन उनका एक थिंकिंग अलग है, हमारा थिंकिंग अलग है। हम लोग मॉडर्नाइज हो चुके हैं, एनिमल्स वैसे के वैसे ही हैं अभी भी, ठीक है ना। हम हम दिमाग चला सकते हैं, वो दिमाग चलाते हैं लेकिन उस पर्टिकुलर चीज के बारे में नहीं सोच सकते, ठीक है। तो यार ह्यूमन बींग्स को एक पर्टिकुलर केयर मिला, लेकिन उसके बाद तो हमें अपनी जिंदगी खुद जीनी पड़ती है, हमें कमाना पड़ता है, हमें खाना खाना पड़ता है, हमें बाकी एक्टिविटीज करनी पड़ती है। तो इसका मतलब क्या है कि दुनिया में जितने भी टाइप का लिविंग ऑर्गेनिजम्स आने दो, इवन एक छोटा छोटा वायरस जो आपका कोविड के टाइम फैला था, उसको भी जिंदा रहना था, तभी तो वो हर एक शरीर में घुस रहा था, और वो शरीर में घुसता है तभी जिंदा रहता है ना। वायरस का यही है, वायरस अगर कहीं घूम रहा है ना तो डेड है, लेकिन जैसे वो आपके शरीर में एंटर हो गया with the oxygen, with the air, तो वो जिंदा हो गया। That is nothing but virus. तो ये जो चीजें होती है, इसका मतलब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उसको जिंदा रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए उसको स्ट्रगल करना पड़ता है और वो करता है, ठीक है। और सर्वाइवल के लिए क्या कर चाहिए उसको? एनर्जी चाहिए, क्योंकि यार जिंदा रहने के लिए हमें ताकत चाहिए। आप आज मुझे बताओ कि अगर इंसान की मैं बात करूं, इंसान अपने लाइफ में पैसे नहीं कमाएगा तो क्या जिंदा रह सकता है? बिल्कुल रह सकता है, क्योंकि पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट यह है कि उसको एनर्जी कहां से मिल रही है। तो वो बहुत सारे अलग-अलग चीजें एक्टिविटी करेगा, लेकिन उसको खाने के लिए, जिंदा रहने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो फूड वो कहीं ना कहीं से जुगाड़ कर लेगा। बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो अलग-अलग तरीका अपनाते हैं और वो फूड को सिर्फ जिंदा रहने के लिए यूज करते हैं और अपनी लाइफ व्यतीत करते हैं। तो यानी सर्वाइवल के लिए हमें क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। और एनर्जी जो होती है ना वो मेटाबॉलिज्म से आती है। आपको पता है metabolism, metabolic activities, metabolic activities यानी हमारे शरीर में जो भी चीज हम खाते हैं, जो भी ऑक्सीजन हम ले रहे हैं, उससे क्या बनती है दोस्तों? एनर्जी मिलती है, उसी को मेटाबॉलिज्म कहा जाता है। दो टाइप का प्रोसेस है मेटाबॉलिज्म के अंदर, ठीक है। अगर आप ध्यानपूर्वक देखोगे आपको एक चीज समझ में आएगा, क्या चीज, कि एक प्रोसेस होता है आपका कैटाबॉलिज्म, एक प्रोसेस क्या है? कैटाबॉलिज्म, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्रेकिंग ऑफ मॉलिक्यूल्स। यानी कि अगर कोई कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, लेट सपोज हम कोई कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल खा रहे हैं, हमने कार्बोहाइड्रेट खा लिया, प्रोटीन फैट्स खा लिया, तो पेट में जाने के बाद उसका डाइजेशन होता है। डाइजेशन होने के बाद वो कहां जाता है, ठीक है ना, एनर्जी के फॉर्म में, एनर्जी नहीं बनता, पहले डाइजेशन होता है, उसके बाद धीरे धीरे वो जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमारे ब्लड के थ्रू जाते हैं सेल्स के अंदर, सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, और फिर वहां पे एक प्रोसेस होता है जिससे हमें एनर्जी मिलती है। तो ये जो प्रोसेस हुआ ना, that is breaking of the complex molecule into simpler ones, that is nothing but the catabolism process. वैसे दूसरा मेटाबॉलिज्म में क्या होता है, एक और प्रोसेस है जिसको बोलते हैं एनाबॉलिज्म, जिसमें क्या होता है कि जो भी आपने एनर्जी कंज्यूम की वो तो होगी, लेकिन जो एनर्जी बच रही है उसको वो क्या करता है, स्टोर करके रखता है। That is the making of the new molecules, that is nothing but the anabolism. तो कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों ही मिला के बनते हैं मेटाबॉलिज्म। तो मेटाबॉलिज्म इसलिए जरूरी है for the survival of the any living organism, और यही जिंदगी चलती रहती है, ठीक है। और जैसे ही कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जब पैदा होता है, बर्थ होता है, तो बर्थ के बाद से ही उस ऑर्गेनिज्म के अंदर अगर आप नोटिस करोगे तो उसके अंदर कंटिन्यूअस क्या देखने मिलता है आपको, एक ग्रोथ देखने मिलता है, यानी कि वो चीज जो है वो बढ़ता है साइज में। अगर आप छोटा एक ऑर्गेनिज्म ले लो, उसकी भी साइज बढ़ती है, वो भी अपने आप को मल्टीप्लाई करता है, सेल डिवीजन करता है, आपने टेंथ में पढ़ा होगा। वैसे ह्यूमन बीइंग की बात करो, पैदा होता है तो इतने सा होता है, लेकिन धीरे धीरे बढ़ के कितना बड़ा हो गया, ठीक है, इतना बड़ा हो गया, इतना बड़ा हो गया, डिपेंड करता है उसके जेनेटिक्स में क्या है, तो वो ग्रोथ करता है। और वो जो ग्रोथ होती है, ये भी एक चीज बता दूं कि ग्रोथ जो है वो कंटिन्यूअस नहीं होती है।
ग्रोथ जो भी इंसान के अंदर होगी या फिर कोई भी ऑर्गेनिज्म एनिमल्स के अंदर होगी, वो एक सर्टेन पीरियड तक होती है। कभी आपने देखा है कि इंसान जो होता है वो ज्यादा से ज्यादा 18 से 20 साल तक उसकी हाइट बढ़ती है, उसकी जो लेंथ होती है वो बढ़ती है, लेकिन एक समय के बाद उसकी जो ऑर्गन्स है, उसके जो मतलब साइज है वो बहुत मतलब रेयर चांसेस है कि बढ़ेगा। इसका मतलब क्या है, एक particular amount of time, particular limitation of time period तक ही कोई भी इंसान, कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी जानवर का जो साइज है, जो ग्रोथ है, जो बॉडी ग्रोथ है वो होता है। आप बोलोगे सर इंसान फैलता है, मोटा होता है, लेकिन मोटा कैसे होता है? उसके अंदर फैट डिपॉजिट होता है, ऑर्गन्स बड़े नहीं होते। 18-20 साल तक ज्यादा से ज्यादा देखा गया है कि 18 टू 19 इयर्स इज इनफ। उसके बाद जो है एक हाइट बढ़ जाती है, अंदर के ऑर्गन्स जो है जितना उसको डेवलप करना था वो डेवलप हो जाता है, ब्रेन को जितना डेवलप करना था कर लेता है, बोन्स को जितना डेवलप करना था वो कर लेता है, लेकिन उसके बाद वो पर्टिकुलर चीज रुक जाती है। और बाद में जब इंसान मोटा होता है, तगड़ा होता है, तो वो तगड़ा जो होता है ना वो फैट डिपोजिशन होता है, फैट बढ़ता है। इंसान इतना मोटा क्यों ना होने दो, लेकिन उसके अंदर जो ऑर्गन्स रहेंगे वो इतने ही रहेंगे। उसके पास क्या है, वो फैट डिपोजिशन है। फैट इज नथिंग बट अलग चीज है वो, ठीक है ना, मसल्स नहीं है वो, फैट है, तो वो अलग चीज है। तो एक पर्टिकुलर पीरियड तक बढ़ता है। और एक और चीज क्लियर कट बता दूं कि जो सर्टेन टाइम तक होता है उसके बाद जो ऑर्गन्स है ग्रो करना स्टॉप कर देते हैं, मतलब इन शॉर्ट जितने भी चीजें हैं, ऑर्गन्स है, ऑर्गेनिज्म है, वो रुकना, ग्रोथ करना स्टॉप कर देते हैं। ये एक पर्टिकुलर चीज है और उसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, एजिंग प्रोसेस। क्योंकि हर समय के बाद, एक समय के बाद इंसान हो, जानवर हो, ऑर्गेनिज्म है, वो क्या होने लगता है, बूढ़ा होने लगता है, ओल्ड होने लगता है। इवन ऑर्गन्स भी बुढ़ाते हैं, ऑर्गन्स भी बुढ़ाने लगते हैं, यानी कि बुढ़े होने लगते हैं। कैसे? क्योंकि हर एक का एक पर्टिकुलर क्या है, एक उम्र है। जैसे कि आपको पता है ना कि एक कहावत आपने सुना होगा, दिल तो बच्चा है जी। तो जो दिल तो बच्चा है जो बोलता है, दिल बच्चा तब होता है जब एक पर्टिकुलर उसका टाइम पीरियड होता है। आप देखोगे जब बचपन में आपके अंदर हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं, सब 16 साल, अभी आपकी जो उम्र है ना, अभी आप कॉलेज जा रहे हो, जूनियर कॉलेज में आपने एडमिशन ले लिया है, तो आपको बहुत सारी अलग अलग हार्मोनल चेंजेस आपके अंदर देखने मिल जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे आपको अट्रैक्शन महसूस होगा टुवर्ड्स गर्ल्स, गर्ल्स को बॉयज की तरफ अट्रैक्शन महसूस होगा, और ये बहुत कॉमन है। और अगर नहीं हो रहा है तो समझ लो कुछ गड़बड़ है, दया होना चाहिए, ठीक है, लेकिन आप अट्रैक्ट हो रहे हो नहीं हो रहे हो, वो आपके माइंड के कंट्रोल के ऊपर है। तो ये चीज ना हार्ट द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है, मतलब आपको लगता है, लेकिन वो हार्ट नहीं, हम लोग बोलते हैं ना दिल का खेल है, दिल का कुछ खेल नहीं होता, ये सब इसका खेल है। बस यहां पे आपको एक फीलिंग होती है because of the hormonal changes, और हार्मोनल चेंजेस जरूरी है। लेकिन एक समय के बाद आप चले जाओ, 50 साल की उम्र क्रॉस कर लो, और आप कोई मतलब बोलते हैं ना आ, आ, जैसे वो अट्रैक्शन की बात है जो 16 साल की उम्र में हो रही थी और वो 50-60 साल का एक व्यक्ति है, तो क्या दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन होगी वो सिमिलर रहेगी, नहीं रहेगी? यानी कि जब आपका उम्र 16, 17, 18 साल होता है उस टाइम पे जो अट्रैक्शन फीलिंग आती है या फिर जो भी हार्मोनल चेंजेस आती है वो 50-60 तक नहीं रहती, क्योंकि आपका वो टाइम तक ऑर्गन्स जो है उसका एजिंग हो गया होता है, एजिंग प्रोसेस हो जाता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि जितने भी ऑर्गन्स है या फिर जो भी ऑर्गेनिज्म है उसका एक पर्टिकुलर लाइफ स्पैन है और उसका एक एजिंग पीरियड भी है। और अगर मैं बात करूं कि जो लाइफ है, उसका कंटिन्यू होने के लिए, यानी कि जिंदगी जीने के लिए, कंटिन्यूस होने के लिए रिप्रोडक्शन करना जरूरी है। क्योंकि एक मेरे को एक बात बताओ, जैसे एक इंसान अगर सबसे पहला इंसान पैदा हुआ रहेगा, मान लो होमोसेपियन आए, सॉरी होमोसेपियन के पहले निएंडरथल, क्रोमैग्नोन मैन, ठीक है ना, वो ऑस्ट्रेलियोपिथेसस, आपने रामापिथेसस, पूरा एक स्टेज हमने पढ़ाया है आपको 10th standard science 2 chapter number 3 पढ़ाया हुआ है, ठीक है। वो पूरा स्टेज के बाद होमोसेपियन आया, होमोसेपियन सेपियन आया, इंसान आ गए, मॉडर्न ह्यूमन आ गए। अब मॉडर्न ह्यूमन जो पहला आया होगा उसने अगर रिप्रोडक्शन नहीं किया होता तो क्या हमारी पीढ़ी आज होती, आज हम यहाँ पे होते? हमारे एंसेस्टर है ना वो, हमारे पूर्वज है वो कहीं ना कहीं। तो इसका मतलब क्या है कि हम सब उनसे ही आए हैं, इसका मतलब रिप्रोडक्शन हुआ है तभी जाके हम प्रेजेंट है, और आगे हमें रिप्रोडक्शन करना होगा तभी हमारा जो ह्यूमैनिटी है, जो इंसान लोग है, मेल है फीमेल है, ये आगे रहेंगे। नहीं तो अगर दुनिया में सभी इंसान ने ठान लिया कि मैं रिप्रोडक्शन नहीं करूंगा, मैं बच्चे पैदा नहीं करूंगा, तो क्या ये इंसान की पीढ़ी कब तक सीमित रह जाएगी? ज्यादा से ज्यादा 100 साल के अंदर खत्म हो जाएगी, ये पूरा अर्थ एक्सटिंक्ट हो जाएगा ह्यूमन बीइंग से, और ऐसा होना नहीं चाहिए। इसीलिए हम करते हैं रिप्रोडक्शन, इसीलिए हम करते हैं शादी, <laughs> ठीक है ना। तो ये चीज है। अब रिप्रोडक्शन जो होता है वो दो तरीके से किया जा सकता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसके बारे में भली बात आप जानते हो, 10th स्टैंडर्ड में पूरा पढ़ाया गया है। आगे आने वाले सब्जेक्ट्स में, माफ कीजिएगा स्टैंडर्ड्स में ये सब चीज आप और डिटेल में पढ़ोगे, थोड़ा सा हिंट देता हूं। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज्यादातर उन ऑर्गेनिजम्स में होता है जिसमें सेक्सुअल ऑर्गन्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। ज्यादातर आप देखोगे बहुत सारे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या फिर कुछ ऐसे प्लांट्स में आप देखोगे तो वो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। लेकिन जिसमें गैमेट्स प्रेजेंट होते हैं, मेल एंड फीमेल गैमेट्स, वो होता है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, खासकर ह्यूमन बींग्स और जितने हायर एनिमल्स है वो सबके सब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। तो ये आप जानते होंगे। तो रिप्रोडक्शन वो करते हैं, और अगर, अगर आप देखोगे तो रिप्रोडक्शन करने से हमारी पीढ़ी आगे तो बढ़ेगी, लेकिन उसी के साथ हमारा मेटाबॉलिज्म जो हमने आपको पढ़ा है, मेटाबॉलिज्म भी बहुत जरूरी है। और मेटाबॉलिज्म अगर आपका रुक जाता है किसी भी कारणवश, तो समझ जाना कि वो ऑर्गेनिज्म क्या हो जाएगा, डाई हो सकता है, मर जाएगा। क्योंकि आप एक चीज जानते हो, हमारे शरीर में तब तक जिंदगी है जब तक आपके अंदर एनर्जी फ्लो हो रही है। मुझे एक बात बताओ, ये आपका दिल धड़क रहा है, जब से आप पैदा हो रहे हो तब से ये दिल धड़क रहा है, तब से आपका दिमाग काम कर रहा है। रेस्ट नहीं करते ये लोग, आपका दिमाग भी रेस्ट नहीं करता, आपका दिल भी रेस्ट नहीं करता, आपके जो अंदर ऑर्गन्स है, स्टमक है, किडनी है, इंटेस्टाइन है, लंग्स है, ये कभी रेस्ट नहीं करते, क्योंकि अगर ये रेस्ट कर लेंगे तो आप रेस्ट इन पीस हो जाओगे, ठीक है ना। तो ये रेस्ट नहीं करते, ये चीज ध्यान में रखना। तो यार ये जो रेस्ट नहीं करते हैं, मेरी उम्र 27 साल की हो गई, 27 साल से 365 डेज मल्टीप्लाई कर लो आप, इतना दिन, इतने घंटे, इतने सेकंड वो काम कर चुके हैं। तो यार इसको एनर्जी कहां से मिलती है? जो हम खाना खाते हैं, जो हमारे बॉडी में जो फैट स्टोर है वो भी एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, और इसीलिए हमारा खाना जरूरी होता है। लेकिन जिस दिन इसको खाना नहीं मिलेगा, एनर्जी नहीं मिलेगा, और एनर्जी नहीं मिलेगा तो ये जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो हो रही है, मेटाबॉलिज्म प्रोसेस जो हो रहा है वो रुक जाएगा, एनर्जी नहीं मिलेगा, दिल बोलेगा कि यार मेरे को काम करने के लिए, जैसे गाड़ी को चलने के लिए पेट्रोल चाहिए, दिल को काम करने के लिए क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। उसको एनर्जी नहीं दोगे, metabolic activity stop and organism तुरंत डाई। यही होता है प्रोसेस, ठीक है, ध्यान में रखना ये सब चीज। और लिविंग बींग्स जो होते हैं वो हमेशा रिस्पॉन्ड करते हैं किससे, थर्मल, यानी कोई भी टेम्परेचर चेंजेस आता है, आपको कभी गर्मी महसूस होती है, होती है, ठंडी महसूस होती है, होती है, केमिकल चेंजेस, कुछ भी केमिकली चेंजेस हो रहा है आपको फील होता है, बायोलॉजिकल चेंज, आपके अंदर बायोलॉजिकल चेंजेस होती है, ठीक है। आज आ, 10 साल 12 साल पहले की अगर मैं बात करूं, मेरे को दाढ़ी नहीं आती थी, आज मेरे को दाढ़ी है। ये क्या है? बायोलॉजिकल चेंजेस है, मेरी हाइट बढ़ गई है, मेरे अंदर हार्मोनल चेंजेस है, मुझे कुछ फील होता है, ठीक है ना, होना चाहिए ना फील, सही बात है। तो यही तो बायोलॉजी है। देखो आप जो सब्जेक्ट चूज किए हो ना, इसमें ये तो शुरुआत है दोस्तों, आपको आगे इतनी भयंकर चीज पढ़ने मिलेगी, आपको मजा आ जाएगा पढ़ के। और ये मजा क्यों आना चाहिए? क्योंकि आप उसमें इंटरेस्टेड हो, ठीक है। बहुत मजेदार सब्जेक्ट है बायोलॉजी, ठीक है। तो हम बात करेंगे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में बहुत सारी विविधताएं यानी डाइवर्सिटीज देखे गए हैं। इतनी सारी डाइवर्सिटी की आप इमेजिन नहीं कर सकते हो। देयर आर लाखों टाइप के प्लांट्स, देयर आर करोड़ों टाइप के animals, plant, there are so many things which is present on the earth. बहुत सारे टाइप्स है। तो अगर हम सिर्फ ढूंढने ही चले जाएं तो हम काउंट नहीं कर पाएंगे, इतने टाइप की स्पीसीज, इतने टाइप की डाइवर्सिटी प्रेजेंट है। और यही डाइवर्सिटी जो है, इसको अगर समझना है हमें, इसका इंटर रिलेशनशिप समझना है, किसके किसके बीच में, लिविंग थिंग्स के बीच में, नॉन लिविंग थिंग्स के बीच में, इनके डाइवर्सिटीज के बीच में, तो हमें सिस्टमैटिक स्टडी करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। और यही पूरा बायोलॉजी जो आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाले हो, इसी के अंदर हम पूरा धीरे धीरे करके चैप्टर बाय चैप्टर करके हम ये पूरा सिस्टमैटिक्स को समझने की कोशिश करेंगे और पूरा बायोलॉजी आपको समझ में आएगा। फिर जैसे आप आगे के स्टैंडर्ड में जाओगे, बारहवीं में जाओगे और डीप में घुसेंगे, ग्रेजुएशन में जाओगे और डीप में घुसेंगे, और ये सब चीज हम करते रहेंगे। बात करेंगे टैक्सोनॉमिक एड्स की। तो टैक्सोनॉमिक एड्स एक्चुअल में अगर मैं बात करूं, जैसे मैंने बोला कि हमें उस डाइवर्सिटी को समझने की जरूरत है, तो अगर हमें उस डाइवर्सिटी को, विविधताएं को, inter relationship between the living things and the non living things, इसको अगर समझने की जरूरत है तो हमें डाइवर्सिटी को पढ़ना पड़ेगा और टैक्सोनॉमिकल एड्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा। What do mean by taxonomical aid? तो टैक्सोनॉमिकल एड्स के अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती है, जैसे कि उसके अंदर आ जाते हैं, हमें समझना पड़ेगा हर्बेरिया क्या होता है, हमें समझना पड़ेगा बोटानिकल गार्डन्स क्या होते हैं, हमें समझना पड़ेगा म्यूजियम क्या होता है, बायोडिवर्सिटी पार्क्स क्या होता है। यानी कि इस चैप्टर में आगे का जो लेक्चर आएगा, ये तो ये पहला लेक्चर था, इसके लिए मैं जल्दी खत्म भी करूंगा और ज्यादा हम लोग ने इंट्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू चीजें बताई है, लेकिन जब अगला लेक्चर लाऊंगा, अभी तो ये पहला लेक्चर खत्म हुआ है, लेक्चर नंबर टू जब लाऊंगा तो दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं क्लियर कट, इसमें हमें और भी बहुत सारी चीजें पढ़नी है, जैसे हर्बेरिया, बोटानिकल गार्डन एंड यहाँ पे म्यूजियम, बायोडाइवर्सिटी पार्क, ये सभी चीज पढ़ेंगे और ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे। तो पूरी कोशिश करूंगा कि अगले लेक्चर में ही ये चैप्टर कंप्लीट कर दूं। वैसे थोड़े कंटेंट्स बचे हैं लेकिन अगले में नहीं हो पाया, क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ इतना ही रहता है कि कम समय में आपको चीजें दे पाए। तो यार देखो लगभग बीस मिनट हुआ है और बीस मिनट में हमने आपको पूरा का पूरा कुंडली बता दिया है इस बायोलॉजी सब्जेक्ट का, इस चैप्टर का। उम्मीद करता हूं आपको हमारे साथ ये सब्जेक्ट्स पढ़ के बहुत ज्यादा मजा आएगा और आने वाले समय में तो और भी भयंकर चैप्टर्स आने वाले हैं, बहुत मजेदार तरीके से पढ़ेंगे। तो आज के लिए इस वीडियो को यहां पे मैं एंड करता हूं। बस आपसे एक ही छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं दोस्तों कि देखो हम यहां पे मेहनत कर रहे हैं, ऑलरेडी ये चैप्टर पढ़ा चुका हूं, दो दो बार पढ़ा चुका हूं, कहां jrtutorials पे वीडियोस हर चैप्टर के, इलेवेंथ के आगे के चैप्टर्स भी पढ़ना है तो jrtutorials पे वीडियो मिल जाएंगे। लेकिन आप एक चीज जानते होंगे, jr college ये जो चैनल हमने क्रिएट किया एक नया चैनल है और उसके ऊपर जो एक बैच हम चला रहे हैं विराट बैच, ये नया बैच है ताकि हर बच्चे को एक ही जगह पे, एक ही JR College चैनल पे आपको हर चीज मिल जाए। तो यहां से भी पढ़ते रहो, ये भी jrtutorials main channel, JR college is a part of jrtutorials, तो पढ़ते रहो। बस एक रिक्वेस्ट है कि अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहना और अपने सभी दोस्तों को इन्फॉर्म कर देना कि यार JR College भी एक चीज है, JR College पे कंटिन्यूअस मेहनत की जा रही है, इतना जबरदस्त मेहनत, इतना जबरदस्त मेहनत कि आप सोच भी नहीं सकते। और आने वाले समय में तो तहलका मचने वाले हैं, आग लगाने वाले हैं हम लोग। तो आप लोग बस सपोर्ट बनाए रखना। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ, और अगर पहली बार चैनल पे आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आप लोग को वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.